Assalamualaikum Viewers, आज की वीडियो में हम कमीज़ के फ्रंट पर पैनल का डिज़ाइन बनाएंगे। आजकल आपने देखा होगा ये बहुत ज़्यादा फैशन में है और हम इसको घर पर किस तरह से बनाते हैं, अपनी कमीज़ को कितनी अच्छी तरह से एक खूबसूरत सा लुक देते हैं, हम अपनी वीडियो में देखेंगे। तो आपको वीडियो को पूरी देखना है, स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं, हमने कमीज़ का गला तो बना लिया है, ठीक है, और अब हम इसकी बीच में हमने एक प्रेस से क्रीज बना ली है। इसे यहाँ से फोल्ड करके हम इस तरह से रखेंगे और अच्छे से प्रेस से इसकी क्रीज बना लेंगे ताकि हमें ये नापने में आसानी रहे। अब हम यहाँ से बीच से अब साढ़े छः इंच पर इस तरह से मार्क करेंगे। आप अपने साइज़ के हिसाब से कम ज़्यादा भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने जैसे इसमें गला बनाया हुआ है तो इसलिए मुझे इसे इस तरह से यहाँ पर साढ़े छः इंच पर रखना है। तो ये देखिए इस तरह से हम मार्किंग करेंगे और फिर इस मार्किंग को डार्क कर लेंगे। और इस तरह से डार्क करने के बाद हमारी जो मार्किंग है दूसरी साइड में भी जब हम करेंगे तो ये आसानी से मार्किंग हमारी दूसरी साइड पर भी आ जाएगी। तो अच्छे से डार्क डार्क हमें इसको कर लेना है। अब हम यहाँ से इसको जो मार्किंग की है इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और हम इसको प्रेस से अच्छे से बिठा लेंगे ताकि हमारी ये दूसरी साइड भी क्रीज बन जाए। और छोटी छोटी सी कुटकी दोनों साइड में लगा लेंगे, ऊपर भी और नीचे भी। अब ये देखिए मैंने इसको प्रेस से अच्छे से जमा लिया है तो ये दोनों साइड में हमारी क्रीज आ गई है, एक इधर की साइड, ये देखिए इधर, और एक उधर की साइड। और अब हमने जो ये क्रीज आई है इस पर भी अच्छे से डार्क निशान इसका चौक से बना लेना है। अब हम इसको इस तरह से करेंगे कि जैसे हमारी ये क्रीज बन गई है और ये हमारे पास लेस है, इस लेस को हम इस क्रीज के बिल्कुल बराबर बराबर रखेंगे और यहाँ पर रखते हुए यहाँ स्टिच लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से हमें बिल्कुल इसके बराबर रखना है और स्टिच लगाते चले जाना है। जैसे हम ये स्टिच लगा लेंगे और इसको जो एक्स्ट्रा हमारे पास लेस है उसको कट कर देंगे। अब हम यहाँ से इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, ये देखिए इस तरह से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। तो ये फोल्ड करने से जो हमारे पास ये जो एक यहाँ पर स्टिच दिखाई देगी उसी स्टिच पर हम एक और स्टिच लगा देंगे। तो ये जो हमारी लेस है ये इस तरह से दिखाई देगी जैसे कि हमने एक गुम तरीके से इसको लगाई हो। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल उसी लाइन पर हमें स्टिच लगाते चली जानी है जो हमने स्टिच इसको लेस को लगाने में लगाई थी। ये देखिए इस तरह से अब हम इसको अच्छे से प्रेस से बिठा लेंगे तो इसमें अच्छे से सफाई भी आएगी और फिर हमारी जो लेस है वो अच्छे से जम के लग जाएगी। अब जैसे हमने ये क्रीज बना ली है, जो इसकी दूसरी साइड थी उस पर भी अब हम इस तरह से स्टिच लगाएंगे।
ये स्टिच लगाने के बाद फिर से हम इसको, इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद हमने जो स्टिच नीचे की साइड इसकी दिखाई दे रही है, जो लेस लगाने में लगाई थी, ये देखिए इसी स्टिच पर हम एक और स्टिच लगा देंगे। तो अब हमें ये लगाने के लिए ना तो बीच से हमें कोई कपड़ा कट करना पड़ा और ना ही नीचे की साइड कोई कपड़ा, जैसे कि ये आ, अंदर की साइड से विजिबल हो उसके लिए लगाना पड़ा, तो ऐसा भी हमें नहीं लगाना पड़ा। और हमारी ये गुम तरीके से इस तरह से हमारी लेस लग गई है। ये देखिए अब इसको भी हम प्रेस से अच्छे से बिठा लेते हैं। प्रेस करके मैं आपको ये दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से इस पर प्रेस हो गई है और कितना अच्छा हमारा ये गुम तरीके से जो हमारा पैनल का डिज़ाइन है वो बन करके तैयार हुआ है। पीछे की साइड से भी देख लेते हैं। ये देखिए पीछे की साइड भी कितनी इसमें सफाई आई है। इसी तरह से हम इस साइड पर भी ये लेस लगा करके ये पैनल का डिज़ाइन बना लेंगे और डिज़ाइन बना करके मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए अब हमने दोनों साइड में इस तरह से ये पैनल का डिज़ाइन बना लिया है। अब हम नीचे की साइड पर भी इसके दामन में यही लेस लगा करके डिज़ाइन बनाएंगे। इस तरह से हम इस लेस को ले लेंगे और यहाँ पर रखेंगे और यहाँ पर बिल्कुल किनारे पर स्टिच लगा देंगे। ये देखिए थोड़ा सा हमें कपड़ा जो है बाहर की साइड छोड़ना है और लेस को थोड़ा सा पीछे की साइड पर रखना है और फिर इसके बिल्कुल किनारे पर हम यहाँ पर स्टिच लगा देंगे। ये देखिए हमारी स्टिच भी लग गई है। एक्स्ट्रा लेस हम कट कर देते हैं। अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए हम यहाँ पर जो कपड़ा है इसके बिल्कुल किनारे पर स्टिच लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से स्टिच लगाने से इसमें मजबूती भी आ जाएगी और इसमें सफाई भी आएगी। ये देखिए इस तरह से लग गई है। अब हम एक कपड़ा ले लेते हैं और इस तरह से हमारी जो कमीज़ है उसकी लंबाई भी बढ़ जाएगी और डिज़ाइन भी बन जाएगा। ये देखिए ये जो मेरे पास कपड़ा है इसकी चौड़ाई जो है मेरे पास टेन इंचज़ है और जो लंबाई है इसकी लंबाई हमारी कमीज़ के ही हिसाब से रखी है। अब हम इसको इस तरह से यहाँ पर रखेंगे और यहाँ पर रखते हुए ऐसे स्टिच लगा लेंगे और ऐसे ही कपड़े को ज़रा सा हमें बाहर की साइड छोड़ना है और लेस को थोड़ा सा अंदर की साइड रखते हुए बिल्कुल किनारे पर स्टिच लगा देनी है। इस तरह से स्टिच लगा करके फिर अब हम इसको सीधा करेंगे और यहाँ पर एक और टॉप स्टिच लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से हमारी ये टॉप स्टिच भी लग गई है और हमारा ये पैनल का डिज़ाइन भी बन गया है और नीचे की साइड भी हमने अपने जो शर्ट है उसकी लंबाई भी हमारी बढ़ जाएगी और ये डिज़ाइन भी बन जाएगा। अब हम नीचे जो इसका दामन है इसकी दामन की भी इस तरह से फोल्डिंग कर लेते हैं और फोल्ड करने के बाद यहाँ पर स्टिच लगा देते हैं।
ये देखिए स्टिच भी हमारी लग गई है। इस तरह से हमने इसे फोल्ड कर लिया है। अब हम यहाँ पर LACE लगाएंगे। ये हमारे पास एक LACE है, इसको हम यहाँ लगाएंगे जहाँ पर हमने ये स्टिच लगाई है। यहाँ पर इस तरह से रखते हुए, और थ्रेड भी चेंज कर लेना है। ये देखिए मैंने ऊपर वाइट थ्रेड ले लिया है और इसको इस तरह से रखेंगे और हम यहाँ पर स्टिच लगा देंगे। ये देखिए ये LACE भी हमारी अटैच हो गई है। इस तरह से हमारी प्रिंटेड कुर्ती का एक बहुत अच्छा पैनल का डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। और ये जो गला है इसकी भी मैंने वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की हुई है, आप देख सकते हैं, लिंक मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और ये देखिए हमारा कितना प्यारा ये डिज़ाइन बन करके तैयार हुआ है और प्रिंटेड कुर्ती का एक बहुत ही प्यारा सा हमारा ये स्टाइलिश सा पैनल तैयार हो गया है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर ऑन करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। फिर मिलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।